नमस्कार मित्रोग हम राजस्तान की किसान आंदोलन देख रहे हैं और इन किसान आंदोलनों के दुरान या हम इस गटना कुछ आज जो जिगर करनी जा रहे हैं इसे पर्जमडल आंदोलन के दुरान भी रखते हैं मित्रोग इस पे हम बात जित करते हैं और आज जो हमारी मैदपून कटना है वो एक डाबडा कांड अमित्रूप डाबडा कांड क्या था इस प्रिक्षेनर बहुत आदिक बार राजस्तान की अलग-अलग पर्दोगी परिक्षाओं में पूछे गये हैं मोस्त इंपोर्टेंट ये टोपिक रहता है छोटा सा टोपिक है बेलकुल ही पर इस पर बार बार वर्शन आते हैं इसलिए इसको ध्यान पुरोग और पुरा देखिए ताकि हम इसके कोई भी गशन हमारे चुटे हम सारे इसके सभी परकार के गशन हल कर पाए तो हम आज मित् मित्रू जीदर करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं डाबडा डाबडा कांट अब की डाबडा कांट है इस पर किस तरह की कोईशन अब तक पढ़तों की परिक्षाव में पुछे गए हैं और इनकी और कोन से कोईशन बनते हैं उन पर हम 2080 जट पहले तो मित्रू अपने इसमें जो क्वेशन पूछे गए हैं वो किस तरह से पूछे गए हैं उन पर हम देखते हैं तो एक तो अपने गुधानक ने कि इसकी स्तिती पर पूछा गया है स्तिती का तर्प्रे ये है कि ये कहां पर स्तिता है इसके बारे में पूछे गें हैं दूसरा मित्रू अपनी गुधानक ने कि आयोजन यानि इसका आयोजन करता कोन था यानि आयोजन किस ने किया इस भी कुश्चन आये हैं और तीसरा कब ये कांड है वो कब हुआ और चोथा है कि ये क्यों हुआ क्यों कह दें यह अब कह दें कि इस जान जो सभेलन बुलाया गया था इस सभेलन का उदेश्चे क्या रहा था ये हम द्हान रखेंगे नेक्स्ट यहां पर्मुख डटना पर्मुख कटना कुन सी हुई है और इसके बार में अन्य तथ्य है अन्य से समधित जो फैक्टर बनते हैं मित्रों उन पे हम चाचा करेंगे यानि यह हमारे डावडा कान की बिन्दू है जिस पर पर्दयोगी परिक्षां में बार बार कुशन आ र इन्हें बड़ेगी चुकि हमें कोई भी टोपिक जब हम करते हैं तो सीधी सी बात यह होती है कि वो टोपिक हमारा क्लियर होना चाहिए हमारी उस टोपिक के प्रति समझ होनी चाहिए नहीं ही हम रटे हैं यह हम त्रीक बनाएं ऐसा कुछ नहीं है एक समझ हमारी होगी समझ विख्षित होगी तो हमें बहुत लंबे टाइम तक जात रहेगा और हम पूर्त उसकी घट्नाओं को अगर हम त्रीक बना रहे हैं या मरटड़े नहीं होता है बहुत गम समय के लिए लुख्कालिक अधो होता है यह कहें कि टाज़कालिक प्रिस्ट्पक्युमीं तो हमें को पाईदा दे सकता है पर बहुत लंबी समय तक वो पाइदा हमें नहीं दे सकता में तो यहां स्थिती पर क्या दोशन आ रहे हैं इनकी हम पात करते हैं कि डाबड़ा कहा है डाबड़ा डीडवाना तैसिल नागूर में है डीडवाना तैसिल नागूर में एक गाउं है डाबड़ा और इस डाबड़ा गाउं में ये कार्ण होता है इस कार्ण इसका नामकरन क्या होगा डाबड़ा कार्ण होगा नेक्स्ट मिल्टो अगला है कि इसका आयोजन यानि आयोजन किस ने किया आयोजन करता कोन था तो अपने को ये ध्यानक है कि इसका आयोजन मारवाड लोग परिशत मारवाड लोग परिशत वै किसान सवा ने किया है मुख्यत इसमें मारवाड लोग परिशत है ये मारवाड चित्र की अर्थेदिक स्क्रिय है अंतल ये मारवाड लोग परिशत करती है और इसका कहती इक बार ऐसर वशन भी आया है कि इसके मुख्य आयोजन कोन थे यानि ये परिशत और संस्ता तो ये हो गई है पर इसके आयोजन में मुख्य भूमी का किस वेक्टी की थी तो वो वेक्टी थी मतूरादास माथूर याणि मतूरादास माथूर है इनों ने इसके मुख्य आयोजन दरता थे हैं इस सर्स्ता के साथ नेक्स मितूर कि ये कब आयोजी तुमा कब कब ये घठना होती है वो होती है 13 मार्च उन्नीसव सेन्तालियस को ये मोस्त इंपूर्टीन है मितूर ये बहुत जादा इंपूर्टीन है बहुत पार राजस्तन की पर्दोगी परिक्षाओं में पुछी जा चुकी हैं हमें मार्च उन्नीस सो सेंतालिस को होता है मितूर अब कैसे हुआ क्यों हुआ तो इसके पिछे देखे मितूर ये था कि मारबार लोग परिशाद और जो किसान सबा है वो किसानों की मांगों को लेकर एक समेलन कायुज़न करती है जो कभी पुछा जा सकता है अभी पुछा नहीं गया है इसका ताथकाली कारण क्या था ताथकाली कारण था कि पोकरण सी 700 पुस्करणा म्रामनों को बिना कारण निकाल दिया गया तो 700 पुस्करणा प्रिवार है ये 700 पुस्करणा प्रिवार पोकरण से निकाल दिये गए है और बिना कोई कारण के निकाल दिये गए है दादागिरी करते वह निकाल दिये गए है इसलिए क्या है कि ये आयोजित होता है हालां कि मारमार लोग प्रिशत और किसान सबा किसानों के अन्य सबाओं के लिए भी विजार मिमर्सिट में करती है पर तातकलिक होता ये खाना है अब जैसे ही आयोज़त नखा जाता है तो यहां की ज़ागिरदार है वो जैगिरदार इसके दिरोद में है वो आयोज़त करवाना नहीं चाहते है और यहां ये लोग करना चाहते है तो जैगिरदार पहले सही अपना रावला रावला किसको बोलती थे मित्रों? रावला जो जैगिरदार का निवास्तार होता था बड़ा सा उसको कहते से और अपने रावली में बहुत से राजभुतों को बुला कर लठेतों को इकठा कर रखा था पहले से कि यह अगर आयोजित करेंगे तो हम इन पर हमला करेंगे और यह जो आयोजन होता है वित्रूप यह आयोजन होता है एक खिसान था मोतिलाल चोधरी की घर पर इसका आयोजन होता है मोतिलाल चोधरी के घर पर इकठे होए और उसक यह क्याया कि इनके परिवार के साथ जो लठेत है बड़ी बतमीजी करते हैं यह जो पन्मुक कहटना है यह जैसा हमने देख लिया कि 13 मार्च 1947 को होती है कांपी होती है मोतिलाल चोद्री के घर होती है और मोतिलाल चोद्री का घर अपनी जैसे देख लिया है कि डाबडा गाउंगे मोतिलाल चोद्री के घर पर आयोजित ये सभा है और इस सभा पर जागीर्दार के लठेत आकर्मन कर देते हैं अब आकर्मन करते हैं तो इनका मुख्य मक्सद क्या रहता है क्योंकि जागीर्दार ने पहले से ही क्या है मना कर रहता था फिर भी मोतिलाल चोद्री अपनी घर में इसका एवजन कर रहा है तो सबसे पहला मक्सद था वो उनका परिवार था तो में इसमें मोतिलाल चोद्री के भाई मोतिलाल चोद्री के पिता मोतिलाल चोद्री की पत्मी को बाई और पिता को तो मार दिया जाता है पत्मी को कुरूप कर दिया जाता है और मोतिलाल चोद्री की मान के पैर काट दिया जाता है यहां भिनोनी अर्गते होती हैं, महिला उपर भेंगा रख्या चारके जाता है और यहां पुरूसों को पीटा जाता है इसमें सेख्डों लोग घायर होते हैं मित्रों यहां अपने उधानक ने हैं कि इसमें सेख्डों लोग घायर होए हैं, सरकारी रिपोर्ट के अनुसार यां छे लोग मारे गें हैं पर छे लोग कभी भी पुछे नहीं हैं देखिए ऐसा माने जाता है कि अधिक लोग मारे गें इसके एपूस तांकड़े हैं यह सपस्त नहीं है पर छे लोग मारे गें हैं यह सरकारी रिपोर्ट में दिया गया है पर अपने को यान जानक ने है कि अभी तक कर राजस्तान कमपेटिसन में इनके बारे में एक पार चुक है उसमें छे ओक्शन में था पांच तांच माना गया है पर सरगारी रिपोर्ट में छे दिया गया है और यहां पांच लोग भी अपने घ्यानक ने ओप्शन को देखकर आलंकि ऐसा करशन पुछा नहीं जाएगा क्योंकि यह विवादित है और विवादित जाना वि और यहां लखेत आतर्वन करते हैं किसान मारे जाते हैं तो यहां किसानों में कुछे किसान हैं वो जाट रेजीमेंट की सिफाई भी थे और वो किसान अपनी बंदूग सहीत यहाए वे थे तो उन्होंने गोली चला नहीं प्राण करते हैं गोली चलानी प्राण करते हैं तो यहां की जागिर्दार के भाई थे महताप जी हैं ॥ा इसको विशेष का थ्याद रखेंगें यह कोछन पूछा नहीं गया है कि जागीर्दारों की दरफ से भी इस कांड में कोई मारा गया रख्या बिल्कुल मारा गया है मित्रू, और मारा गया है महताब सी और जो यहां की जागीर्दार के भाई है उनके गोली लगने से मरत हुई है और गोली किसके लेगी है जाड रेजीमेंट के सिभाई थी जो इस छेत्र के किसान पुरिवानों से समध रखती थे और वो इस आदोलन में भाग लेदी के लिए आये हुए थे और उन्होंने इसमें गोली परी की थी जिसमें महताव सही मालेगी कि अब इसके बात बर मिल्द्रू क्या होता है कि यहां इसकी जिकाइद है वह भौफ जेए होती है यहां पुछी समधेते में बात करें यहां समधरा की अंध्य निंदा करती हैं वह समधार मोत्तण करती है But तुम वन्दे मात्रम करता है एक लोकवाणी करता है परजा सिवक करता है और हिंदुस्तान टाइम्स है यह करता है यह सभी समाचार पत्र है यह समाचार पत्र इस गटना की निंदा करते हैं यह अलग अलग स्तानों से परकासित होने वाले हैं जैसे लोकवाणी है जोदपुर से परकासित हो रहा है परजा सिवक है जोदपुर से परकासित हो रहा है पर यहां जो जोदपूर का परसासन है वही बिध्यान नहीं देता यानि यह पूरी परैसे जागिर्दारों का पक्स लेता है और जागिर्दारों का पक्स लेता है और यहां जो किसान नेता गेवे थे बाहर से किसान नेता गेवे थे उन पर हुप्द में चलाई जाते हैं जागिर्दार के पक्स में और हुप्द में चलते हैं इसके बाद में क्या होता है नित्रू तो इस घटना के बाद भी जागिर् जोदPUR की सरकार के दवारा लिया जाता है यह हम ज्यार लिखेंगे और LAST में क्या रहता है विल्कुल LAST में यह होता है कि जून 1948 मे जोदPUR में एक मंत्री मंदल का कटन होता है कि jack rand vyyaas की न्यों में जैनायन ज्यास की नेत्रतम में जून 1948 में जोदपुर में मंत्री मंदल का कटन होता है और इस मंत्री मंदल के द्वरा क्या कराते हैं कि मतुरा का समार्थूरं और द्वार का स्प्रोहिद इन लेताओं पर उने चला भी एक जते हैं कुल विलाकि हम कहेंगे अगल कि जैन्यायर यास मंत्री मंदल लग्रा मुक्ष्य है में जो किसां लीटाओं पर चलाएगे है वो जून अमरीशब्षातानीस में वहापस ले गें तब कड़ यह चालता रहा है तमित्रू यहां मुझेक एक मधूरादास अमातूर और का चतन रहा यह आजादी के बाद, तो इन्होंने बहुत समय बात में कहा, कि मैं अपने 50 साल के राजयतिक करियर में पीछे मुर कर देखता हूं, तो डाबडा गटना है, यह डाबडा गटना मुझे जगजोर देती है, तो यह कुशन इस तरह से आया था, कि मतूरा गटना का यह स्टेट कर सिक्मेंट दाबडा भीच में से काड़ दिया गया था, कि किस घटना के बारे में, तो डाबडा गटना के बारे में जो 13.1947 को पूती है, और यह पूरी डाबडा गटना है मितुरू, आप इसका स्क्रीन शोट ले सकते हैं, तो यह डाबडा गटना रहती है, कल हम फिर नए टूपिक के साथ केलते हैं मित्रों और आज इतने ही वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयाद करें ज्यादा से ज्यादा व्लोगों को पहुंचाने का प्रियास करें धन्य वाद मित्रों